मानिने सदस स्री राजस रंजन जी सवब पति महद्या जी मैं सुरू करूँगा प्रधान मंत्रे जी का दो महिना महत्र बचा है जन्दीन को और उन्होंने सबसे पहले विश्कर्मा योजना एक उनकी जो बहुत बड़ी आम आदमी, मोची, निशाद, मला ऐसे बरगों के लिए योजना लाई गई हम सुरू करेंगे मानियवित मंत्री से कि पुराने में जो आप स्कील, स्टार्ट अप, मेकीन इंडिया या आपने जिन जिन योजनाओं को लाया उस पर अभी तक कोई स्वेत पत्र नहीं लाई कि उस योजना का क्या हुआ आपको रगुराजन जी के ओडिट रिपोर्ट को भी देखना चाहिए उसके बाद भी जो रिपोर्ट आई उस पे भी आप कभी इस सदर में आप नई योजना लाते हैं नया वजट लाते हैं पुरानी वजट पर कभी चर्चा नहीं करते हैं कि उस पर कोई implementation हुआ या नहीं हुआ उस पर कोई ध्यान दी गई की नहीं जिसमें सरम संगटन 2000 में जहां देश बेरोजगारों के पढ़े लिखे नोजमानों की तैदा 54.2 परतिसाथ थी वहीं 22 में 65.7 परतिसाथ हो गए मेरा सीधा इस पर है कि जब आपने 13,000 करोर रुपया एक विसकरबा योजना पलाया या जब आप कहते हैं कि मैं नोक्री के लिए 400 घराना 400 बड़े कॉर्परेट को मैंने कहा है कि आप बेरुजगार लड़कों को 5,000 अनुकंपा पर आप इसको इंटेंसिव दीजिए मैं पूछना चाहूंगा ये इंटेंसिव कब मिलेगा जब 40,000 लगबग कॉर्परेट के पहले से उसके काम करने वाले लोग हैं तो 2 करोर की योजना में 2 करोर की नोकड़ी में 25,000 एक कॉर्परेट पर कहां से वो आएगा ये जरासा हमें बताएं ये कौन सा जूट वाली बात है वे रोजगारों के लिए दूसरी चीज रोजगार पर जब आप बात करते हैं तो इस देश में सबसे ज़्यादे इंडस्ट्री किस पर है वो है फूट प्रोसेसिंग पर वो है प्रोप्रियाटन पर वो है टेक्स्टाइल पर भुनकर पर वो है कालीन पर टेक्स्टाइल योजना पर इनका टेक्स कितना बड़ा आप उसको देख लीजे कि टेक्स्टाइल पर इन्होंने कोई छूट नहीं दी, कोई टेक्सेस नहीं दिया और टेक्स को बढ़ा दिया, जब हम टेक्स्टाइल को बढ़ाबा नहीं देंगे, तो रोजगार कहां से डेवलप होगा, तो जब हम फूट प्रोसेसिंग, जो सबसे ज़्याद है यूपी या जहां पर भी दलहन तेलहन, जब हम बात करते हैं मक्का की, मकान की, दूद प्रोटिक्टिविटी की, उसके चीजों की उस पर टेक्सेस को आप बढ़ाए हुए है, आप जो सबसे ज़्यादे काम करने वाली 70-80% महिला हैं, हमारी बेटिया है, उस पर आपके लिए कोई योजना नहीं है, आपने क्या किया, आप हमको, आपने जितरी बजट लाई है, आप सीधा का सीधा कॉर्परेट, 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 लेकिन जब हम बात करते हैं, जो आम आदमी से जुरा हुआ है, जिसको सब लोग कह रहे हैं, इमने मंत्री जी हमारे गटगरी स आपने भी जो हेल्थ से जुरे 18 प्रतिस्तत GST की बात की, हम अस्पताल को फ्रीडम दे रहे हैं, लेकिन जो आम आदमी की दवाई है, उसका जो एकुपमेंट है, अल्टासोन है, CTS के नहीं, MRI है, या जांच का विशह है, उस पर हम भूश डाल रहे हैं, तो आम आदमी को कहा से benefit मिलेगा, अब ही सबसे बड़ी बात क्या है, बैंक की जब बात आती है, सभापती मोदिया, तो बैंक क्या करती है, हमारे हाँ बिहार में 100-200 रुपिया वला घरीब लोग बाहर में काम करते हैं, वो बैंक को 100-200 रुपिया, 1000 रुपिया बेजता है, बैंक मिनिमम बैलें और घरीब का पैसा है, जो बाहर से अपने माबाब को वेचता है, वो पैसा ना काटे, ये इस पर आपने कभी चर्चा की, कि बैंक जिस तरीके से आज बैंक, आपका बैंक, आपको किसना पर लॉम देता है, आपने बैंक को क्या benefit दी, या बैंक को आपने क्या कहा, जो लाइब उसको लोन का, उसके भ्याज और उसकी सूद को कम किया, लेकिन क्या middle class कोई गरीबाद भी कर सकता है, हम आते हैं किसान पर, आपने किसान पर टेक्स नहीं बढ़ाया, लेकिन आपने क्या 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 पचास किलो खाद को आपने 45 किलो कर दिया, आपने 40 किलो कर दिया मैं जानना चाहता हूं कि 45 किलो को, पचास किलो को क्यों कर दिया, दूसरी चीज, जो सबसे बड़ी बात है, उसको मैं आपसे कहना चाहूंगा, कि मैडम, बार बार रोजगार की बात होती है, बार बार, यूद की बात होती है, जो केसन की बात होती है, हमें आप मैडम बता लो 60% जब तुम्हारा होगा एटेंडेंट तब हम तुमको एश्कॉलर देगे इस तरह मिनिमम मदर से कि आप चीजों को दो करोर कर दिये आप अल्प संक्या जैसे मौलाना अजार जो फेलोशिफ था उसको आपने बंद कर दिया आपने बजट को आपने सीधा 117 करोर पर ले हैल सं कर लिए तो जो आप सबका भिकार संकी बात करते हैं णरेयन मोदी जी की सरकार मेरा मेडम लास्ट है बिहार से बिहार सरकार ने लगातर बिजली को ले करके 1 Nation जैसे 1 Nation 1 है जो implicit की बात उठती रही 1 Nation one health जो हमारे राजस्तान के सरकार ने किया बिहार सरकार ने चार चा जो सबसे ज़्यादा मागा 4,000 करोर रुपिया बिहार सरकार पर अपुए ज़्यादा पोज परता है मैं कम कर रहा हूँ 70 पैसा मैडम 70 पैसा एक आप पर परता है दूसरा लगातर बिहार सरकार की ये योजना है हाइडेम से 40,000 करोर बिद्यूत पर योजना को बढ़ाबा देरा हाइडेम जिससे पूरा का पूरा कोशिच सिबांचल मिखलांचल को बढ़ाबा मिलेगी मैडम क्या हुआ इस बजट में क्या आपने नेपाल सरकार से बात करके आपने हाइडेम बनाने की पुर्योजना की एक तिस्रा चीज़ बिहार सरकार ने कहा है कि हमको पन्रा साल आप जी एस्टी माफ कर दीजिए ताकि हम अपने डेवलाप करें आपका हमको नहीं चाहिए चाहिए डाल मियान अगर हमको आई-एम की बात हमने किया पुर्या में हमने आई-टी की बात किया पुर्या में कोशिए सी माचल में हमने बात की मकार मकान पर फैक्ट्री की आपने वो ने किया तो आप उल्टे ही सारे के सारे मिडिय क्लास के पर GST का भोज डाल दिया आपने युबाओं पर गरीओं पर भोज डाल दिया आपने किसानों पर भोज डाल दिया लेकिन आप कॉर्पोरेट को सपोर्ट करते रहे अब हमनों को बोलने के लिए पहले आप खाला कर रहा हूं हमको 30 second, 30 second, 30 second, हम 30 second के, 30 second के, अगरा ये है, कि कम से कम बेहाद के लिए, मेरा अगरा आपसे है, कि भीषेस पैकेज, भीषेस राज की बात, हमारे मुक्好不好 करते रहे हैं, हमलों मिलकर, भीषेस स् sob., वाटर, पर्यावरन और जलवाई हो, और प्रियाटरन सब से बिसेश पैकेज हम कोजें सिमांचल के लिए बिसेश पैकेज कि मांग करते हैं ताकि मक्का और मक्हांट पराधारी फैक्ट्री को डवल अब अभीक से अधिक बिहार में हम एयरपोर्ट को डवल अब अब करें झाल, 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 झाल